मैं सबसे पहले तो मेडिया के अपने मित्रों का भार प्रिकट करता हूँ जिनोंने आत्म निर्बर भारत इस संकल्प को इस अभ्यान को जन जन तक पहुंचाने का काम किया है पिछले दो दिनों में पूरे देश भर में आपने चर्चा को बदला है एक सकारात्मक सोच खड़ी हुई है इसकले मैं आप सबका बहुत-बहुत अभार प्रिकट करता हूँ अगर 2014 में भी देखें तो मोदी जीने अपने सबसे पहले भाषन में यही कहा था कि ये उनकी सरकार वो जो गरीबों के लिए सोचे जो गरीबों को सुने गरीबों के लिए जीए और इसलिए नहीं सरकार देश के गरीबों को समर्पित है यवाओं को महिलाओं को समर्पित है गाउं हो गरीब हो पीडित हो वंचित हो ये सरकार उनके लिए हैं हमें गरीब से गरीब आदमी की मदद करनी है और पिछले छे वर्षों में आपने देखा होगा इस देश में गरीबों के उत्थान के लिए मोधी सरकार ने बहुत काम किया में उन योजनाओं पर आज नहीं जा रहा लेकिन किसान की बात कर लें पीएम किसान सम्मान की बात हो छे हजार हर किसान के खाते में परदानमंत्री फसल भीमा योजना हो किसान क्रेडिट कार्ड की बात हो स्वाइल हेल्थ कार्ड की बात हो जो गरीब कभी अपनी इंशोरें ऐसा भी खुला? और इस COVID-19 की स्थेति में अगर सीदा खाते में पैसा किसी ने भेजा है, तो नरेंदर मोदी जी की सरकार ने पारदरश्टा के पारन भेजा. तो गरीब की हर समय चिंता किसी ने की, तो नरेंदर मोदी जी की सरकार ने और कल भी जो आपकी चंता का विशेत है और हम सब भी देखते हैं कि जो गरीब वापिस भी जा रहा है उसकी मदद कैसे की जाए तो आज हम आप सब के सामने आए हैं कल MSME सेक्टर की मदद की तो 12 करोड लोगों को ये मद्यम लगू सुक्षम उध्योक रोजगार देते हैं अगर उनकी मदद हुई तो अप्रत्यक्ष तोर पर गरीब मदद की मदद भी कल की गई और कहीं न कहीं जो इतना सकरात्मक वातावरन बना लोगों के पॉजिटिव मैसेज आए कि ये अच्छा हुआ इससे उध्योकों को फाइदा मिलेगा तो इससे गरीब को भी बल मिलेगा तो आज का जो हम करने जा रहे हैं गरीब के लिए प्रवासी मजदूर के लिए और एक दो बिंदु किसानों के लिए आज बाकी अगले प्रेस कॉंफरेंस में आप सब के सामने आएगा तो इसमें मुझे किवल इतने कहना है और मोधी जी ने इसको बारा तरीक को भी मानने परधान मंत्री जी ने कहा था कि आर्थिक पैकेज देश के उस श्रमिक के लिए देश के उस किसान के लिए है जो हर्स्तिती में हर मौसम में देशवासीयों के लिए दिन रात एक करके मेहनत करता है और इसमें अगर देखा जाए तो जो पहली घोशना है जो हमने अब तक कदम उठाए वो लगबग तीन करोड किसानों के लिए जो क्रिशी रिण है वो चार लाग बाईस हदार करोड के वो अवेल कर चुके हैं इसले तीन महिनों में उसके लिए लोन मोर्टरियम दिया गया है ताकि उनको उसमें छूट दी गई है कि तीन महिने तक उनको वापस नहीं करना है इंट्रस सब्वेंशन दी है व्याज पर साहिता दी है तवरित भुकतान यानि के प्रॉंप्ट रिपेमेंट करने पर इनको इंसेंटिव दिया है क्रॉप लोन्स पर और ये भी जो पहली मार्च से उनकी ड्यू थी उसको बढ़ाकर 31 मैं तक कर दिया है 25 लाख नए किसान क्रेडिट कार्ड की मंजूरी दी है जिस पर जो रिंड की लिमिट होगी वो 25,000 करोड होगी क्रिशी के क्षेतर में क्योंकि आपको पता है पिछला सीजन भी दो महिने है देश के लिए भी और देश के क्रिशी की अर्थव्यस्ता के लिए बहुत महत्तपून था तो उसके लिए पिछले मार्च और अप्रिल महिने में 63 लाख रिंड मंजूर किये गे जिसकी लगभग जो अमाउंट है वो 86,600 क्रोड प्या है और इससे बल क्रिशी क्षेतर को मिला है विशेश तोर प्रकिसान के लिए बहुत बड़ी बात है गाउं में कोपरिटिब बैंक रूरल रिजिनल रूरल बैंक इनकी महत्तपून भूमिका रहती है और कोपरिटिब बैंक और रिजिनल रूरल बैंक को मार्च 2020 में नाबाड ने 29,500 क्रोड प्या के रीफर्नेंस का प्रावधान किया है ग्रामीन क्षेतर में अधारवू धांचे के विकास के लिए 4200 क्रोड पे का सहयोग रूरल इंफ्राजक्टर डिवल्प्मेंट फंड के माध्यम से राज्यों को ये मार्च में राशी उपलप्त करवाई गई इसके लावा जो फसल की खरीद क्रिशी उच्पात की खरीद के लिए 7700 क्रोड पे की वर्किंग कैप्टल भी कारिशील पुंजी भी राज्यों को प्लप्त करवाई गई है प्रवासी मजदूर और शहरी गरीब ये चर्चा का विशे पिछले कुछ दिनों में भी रहा लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं हमारी सरकार ने पिछले वर्षों में विनकले किया और इस समय में तो विशेश तोर पर हम लोगों ने आपदार राहत के माध्यम से जो फंड स् में से राहत दी जा सके अपदा राहत हो सके उसके इस के लिए इसतमाल किया गया और यही नहीं हाईजीन का ख्याल रखते हुए तीन मील्स एक दिन में प्रती व्यक्ति के लिए इन शेल्टर होम्स में उपलब्ध करवाएे गया ऐसा प्रावधान वहां पर करवाया गया और जो हमारे स्वें सहायता स्मू हैं, जिसको आप Self Help Groups भी कहते हैं, ऐसे 12,000 स्वें सहायता स्मू ने 3 करोड मास्क और 1,20,000 लीटर सैनिटाइजर्स का उत्पादन किया है, ये का अपने आप में बहुत बड़ी बात है, और ये संकट की घड़ी में हमारे काम और ये बड़ कर और शुरू हैं पिछले दो महिनों में, और जो Revolving Fund, Self Help Group के लिए पैसा एक पोर्टल के मादिम से हमने शुरू किया था, गुजराद में पाइलेट प्रजेक्ट, अब उसको पूरे देशवर के अलग-लग राज्यों में शुरू किया जाएगा, ताकि उनको और लाब मि सके, आपको याद होगा कुछ दिन पहले जब हमने गोशना की थी, तो Self Help Group के लिए भी 10 लाग से बढ़ाकर 20 लाग रभी उसकी लिमिट कर दी थी, तो इससे भी उनकी capacity building में एक मदद मिलेगी, जो हमारे प्रवासी मजदूर वापिस अपने राज्यों में गए हैं, उनकी भी मदद M.G. निरेगा के माद्यम से कैसे की जाए, उसके लिए भी हम योजना लेकर आए हैं, और अब तक 14 क्रोड 62 लाग परसंडेस जनरेट किये जा चुके हैं 13 मही तक, और इस पे कुल खर्चा लगबक 10,000 क्रोड के लगबक किया जा चुका है, जो काम ओफर किया गया है, वो 2.33 क्रोड जो काम मांगने वाले हैं, उनको कल तक किया गया, और ये लगबक 1,87,000 ग्राम पंचायतों में किया गया है, इसमें 40-50 प्रतिशत लोगों ने अपनी इंरॉल्मेंट की है, रिजिस्ट्रेशन की है, पिछले साल के में महीने के मुकाबले, जादा लोगो ने किये, तो इस बार 140-150 लोगों ने किये, उस तरह से उसका आंकड़ा लगबक बड़ा है, और एक विशेश मुहीम पुरे जिलों में देशपर में चलाई जा रही है, कि ये जो वापिस यहां से हमारे प्रवासी मजदूर गए, अगर वो चाहें तो वहां पर भी अपने आपको रिजिस्टर कराकर काम ले सकते हैं, और इसके लिए राज्यों और यूनियन टेरिटरीज को निर्देश दे दिये गए हैं, और यही नहीं, 180 रुपया जो उनकी दिहाड़ी होती थे, उसको बढ़ा कर भी 202 रुपे कर दिया गया है, लेबर कोट के माध्यम से हम लोग जहां मजदूरों को लाब देने जा रहे हैं, अगर आप देखेंगे तो देश में जो नियुनतम वेतन है, वो लगबग 30 प्रतिशत वर्कर्स ही उसका लाब उठा पाते हैं, समय पर उनका वेतन का भुकतान नहीं हो पाता, अन और्गनाइज जो असंगठित ख्षेतर उसमें यह दिक्कत है, और इसी लिए उनिवेर्सलाइजेशन की जो बात कही गई है, कि नियुनतम वेतन की उनिवेर्सलाइजेशन की जाएगी पूरे देश पर में एक जैसा उसका हो, कम से कम एक नियुनतम वेतन गरीब से गरीब मजदूर को मिले, इसके लिए इस कदम को उठाया गया है, और जो क्षेत्रिय असमानता है, जो रिजनल डिस्पैरिटी है, नियुनतम वेतन में, उसको भी इसके माद्यम से दूर किया जाएगा, वेधानिक रूप इसको दिया ज जाएगा और नाशनल फ्लोर वेज इसमें इंट्रिड्यूस की जाएगी यही नहीं जो इसको तै करने के तरीके हैं मिनिमम वेजिस उसको और सरली करने इसका किया जाएगा ताकि इसमें कम्प्लाइंस जादा हो और रुकाफटें कम हो न्युक्ति पत्र भी सभी मजदूरों को मिलेंगे और यहीं नहीं साल में एक बार स्वास्थे का चेक अप भी होगा हैल्द चेक अप इनका होगा और जो खतरना क्षेत्र में काम करने वाले जहां खतरा रहता है ऐसे क्षेत्र में काम करने वाले जिनके काम करते हैं मजदूर उनके लिए Occupational Safety and Health Code भी लाया जाएगा जो उनकी सुरक्षा और स्वास्ते का ख्याल रखेंगे यहीं नहीं Portability जो है Welfare Benefits की ये भी सभी प्रवासी मजदूरों को मिलेगी और ESIC का लाब भी इसका भी पैन इंडिया पूरे देशपर में इसकी कवरेज सभी जिलों में हमारे मजदूरों को मिल पाएगी चाहे वो Establishment जो संस्थान है वो 10 से ज़्यादा वाला है उतने तक का है और इसके अलाबा Mandatory ESIC कवरेज भी Notification से माध्यम से Central Government ने सभी Employees को जो ऐसे कतरनाक शेत्रों में काम करने वाले उनके लिए होगी Social Security Scheme भी Gig Workers के लिए और Platform Workers के लिए मिलेगी Reskilling करनी बहुत जरूरी हो गई है क्योंकि जो लोग वापिस गये हैं काम करने के लिए उनको वापिस उनको स्किल परदान करके वहाँ पर उनका कैसे लाब मिल सके रोजगार मिल सके इस दिशा में भी काम किये जाएं और जो महिलाओं के लिए काम काज के क्षेतर खुले हैं उसमें रात्री के समय अगर काम करना पड़ता है ड्यूटी करनी पड़ती है तो उसमें सेवगार्ट अलग अलग तरह के लाए जाएंगे प्रवासी मजदूर जो भारत और मैं कहूंगा राश्ट निर्मान में लगे हैं उनके लिए राशन की सुविधा उपलब्द करवाने के लिए ऐसे आठ करोड प्रवासी मजदूरों के लिए 3500 करोड़ पे का प्राफधान मोधी सरकार करवाने जा रही है जो नैशनल फू प्रवासी मजदूरों के लिए 3500 करोड़ पे का प्राफधान यानि कि उनको 55 किलो गेहूं या चावल मिलेंगे और साथ में एक किलो चना प्रती फैमिली एक किलो चना और प्रती व्यक्ति 5 किलो गेहूं और चावल भी अगले दो महिनों तक मिलते रहेंगे इसके लिए मो दूर था उसको सबसे बड़ा संकट आया लेकिन टेकनोलोजी के माद्यम से आने वाले समय में उनको कभी भगवान ना करें कोविड-19 जाए स्तिती ना आए लेकिन अगर कुछ भी होता है स्तिती ना भी आए वैसे भी चले तब भी वो देश के किसी कोने में हो वो कहीं पर राशन ले सकते हैं जिसको हम डिपो भी कहते हैं ताकि राशन वितन प्रनाली से जो आपके हिस्से का आप उसको ले पाए और इसका अगर देखा जाए तो आज तक टेकनोलोजी के उप्योग से चाहे वो जंदन खाते हो आधार नंबर हो मोबाइल हो इसके माद्यम से पार किसी कोने में राशन लेने के लिए वहीं पर देखा जाए तो 23 राज्यों में 67 क्रोड बैनिफिशरी जो हैं वो 83 प्रतिशत पीडियस की पॉपुलेशन वो अब तक इस पे कवर हो चुकी है और मार्च 2021 तक हम 100 प्रतिशत सत प्रतिशत उसको कवर कर लेंगे नैशनल पोट किसी भी कोने में जाकर अपने हग का राशन किसी भी राशन डिपू से ले सकता है ऐसा उसके लिए सुविदा होगी प्रवासी मजदूर और शेहरी गरीब के लिए जहां वो काम करते हैं शेहरों में वहां पर कम कीमत पर उनको किराये पर मकान मिल पाएं रहने की सुविदा मिल पाएं इस बड़ी योजना का संकल्प लेकर मोदी जी आये और मेरा मानना है कि जिस तरह से हर घर को बिजली, हर गाउं तक बिजली पहुंचाने का काम, हर व्यक्ती का बेंक खाता खोलने का काम, हर बेन को गैस सिलंडर देने का काम और 2022 तक हर गरीब को सर ढखने के लिए चत देने का काम मोधी सरकार करने वाली है उसी तरह से एक बहुत बड़ी योजना ये भी है कि कम कीमत वाले किराए वाले ऐसे घर आने वाले समय में मिलेंगे और जिसका परधानमंतरी अवास योजना के अंदर कर दिस योजना को लाया जाएगा जो की हमारे अपके बने हुए घरों को भी उसमें इंक्लूड कर सकती जो सरकार के अभी बने और कुछ जगा खाली होंगे उध्योगपती अपनी जमीन पर बनाना चाहें तो उनको भी इंसेंटिवाइस करके करेंगे ताकि वो भी अपने काम करने वाली मजदूरों के लिए अपनी फैक्टरी या उसके आसपास रहने की विवस्ता बनाए या राज्य की सरकारों को उनके जन्सियों को हम लोग प्रेरित करेंगे लाब देंगे ताकि वो भी अपने राज्य में काम करने वाले ऐसे मजदूरों के लिए सुविधाएं त्यार करके दें जो मुद्राश, शिशू, रिंड, शिरेणी में लोग आते हैं उनके लिए पंदरासो क्रोड रुपे की जो ब्याज में राहत देने की योजना मोधी सरकार लाई है ताकि गरीब से गरीब व्यक्ति को उसका लाब मिल सके एक लाग बासेट अजार क्रोड रुपे आज तक इस मुद्राश, शिशू, लोन के अंतरगत दिया है जो आउटस्टेंडिंग है और इस योजना के माध्यम से लगबग तीन क्रोड ऐसे लोगों को लाब मिलने वाला है और ये कुल लाब पंदरासो क्रोड रुपे के लगबग होगा जो देशवर में मुद्रा शिशू लोन वाले हैं उनको पंदरासो क्रोड पे का लाब इस योजना के माध्यम से मोधी सरकार देगी कि उनके ब्याज में दो प्रतिशत की राहत छूट नरेंदर मोधी जी की सरकार वहन करेगी यानि कि मोधी सरकार उसका खर्चा उठाएग और गरीब को राहत देगी जहां एक और श्रमेक और प्रवासी मजदूरों के साथ साथ रेडी लगाने वाले पट्री पर समान बेचने वाले जो हमारे श्रमेक साथी हैं जो घरों में काम करने वाले भाई बहन हैं जो ठेला लगाने वाले हैं इन सब को COVID-19 के समें इस और ये पांच हजार क्रोड पे की विशेज सुविधा केवल इनके लिए रेडी ठेला लगाने वाले पट्री पर समान बेचने वाले श्रमिक साथी इनके लेकर आए हैं। करेगा डिजिटल पेइमेंट करेगा उसको इसके ओपर इनाम भी मिलेंगे और यही नहीं डिजिटल पेइमेंट का एक लाब उनको और मिलेगा कि उनको आने वाले समय में 10,000 की बजाए ज्यादा पैसा मिल सके क्योंकि उनका व्यपार लेखा जोखा घ्यान में आएगा तो भी उनको ज्यादा पैसे देने के लिए तयार होंगे तो डिजिटल पेइमेंट को भी इससे बल मिलेगा और लोगों को भी आने वाले समय में अतिरिक धन उपलब्द कराया जा सकता है अपना कामकाज बढ़ाने के लिए जैसे कल हमने MSME की केवल डेफिनेशन चेंज की लेकिन उसका इतना बड़ा इंपक्ट है कि लोग अपना कारोबार बढ़ा सकते हैं यहां पर भी डिजिटल पेमेंट से इतना बड़ा बल मिल सकता है कि लोगों को आने वाले समय में कर्ज जादा मिल सकता और अपना वेपा जा केवल ये श्रमिक हमारे पट्री पर काम करने वाले ठेले और रेडी वालों के लिए किसी ने की है तो नरेंदर मोदी जी की सरकार ने इसमें दी है हाउसिंग सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए जो मिडल इंकम ग्रूप है जिनकी आए 6 लाग से 18 लाग तक की है उनके लिए 70 हजार क्रोड का बढ़ावा देने वाली ऐसी योजना हम लेकर आए हैं जिसे 6 लाग से 18 लाग की आए वालों को हाउसिंग सेक्टर में लाब मिलेगा इस 70 हजार क्रोड का बढ़ावा देने वाली योजना है जो क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम जो 31 मार्च 2020 तक हमने एक्स्टेंड की थी जिसका लाब 3.3 यंके 3,30,000 के लगबग मध्यमर के परिवारों को हुआ था अब इस योजना को 31 मार्च 2021 तक बढ़ा दिया गया है और इससे लगबग धाई लाग से जादा मध्यमर के परिवारों को लाब मिलेगा और 70,000 क्रोड पे का इसमें कुल मिलाकर इंवेस्टमेंट आएगी जिससे स्टील, सीमेंट ऐसे मेटिरियल से जुड़े हुए आपके रियल स्टेट से जुड़े हुए हाउसिंग से जुड़े हुए सेक्टर्स को भी बढ़ावा मिलेगा तो लाखों लोगों को मजदूरी के अफसर भी मिलेगे तो मजदूरों को भी लाब मिलेगा और इन सेक्टर्स को लाब भी मिलेगा और गरीब के उपर वाली श्रेणी जो है मध्यमर की उसको घरों का लाब भी मिल पाएगा रोजगार के और अफसर पैदा हो और विशेश तोर पर आदिवासी इलाकों में ट्राइबल एरियास में हो ग्रामीन क्षेत्रों में हो तो छे हजार क्रोड के केमपा फंड्स का सदूपयोग और रोजगार के अफसर पैदा करने के लिए किया जाएगा जिसमें विरिक्षार ओपन हो वनने करण हो इस तरह से उस योजनाओं का लाब आप अलगलग खेत्रों में उठा सकते हैं पर ट्राइबल एरियास में आदिवासी क्षेत्रों में और इसके लाबा चाहे शेहरी अर्द शेहरी क्षेत्रों ग्रामीन क्षेत्रों यहां पर भी आप इन योजनाओं को ला सकते हैं जहां पहले केंदर सरकार ने राज्यों को फसल की खरीद के लिए पैसा दिया जिसकी जानकारी हमने पहले दी उसके लाबा अगर कहा जाए तो क्रिशी के सीजन में किसानों ने बहुत मेहनत की और बहुत सफलता के साथ अच्छा उत्पादन भी की और कोई नुकसान क्रिशी के क्षेत्र में नहीं होने दिया ऐसा प्रयास किये गए लेकिन हमारे छोटे और सिमान्त किसान जो है उनको लाब देने के लिए ऐसे तीन करोड छोटे और सिमान्त किसानों के लिए तीस हजार करोड पे की अतिरिक्त सुविधा नरेंदर मोदी जी की सरकार लेकर आई है और ये 30,000 क्रोड, 90,000 क्रोड जो नबाड देता है उसके अतिरिक्त है और ये सारा पैसा State Cooperative Bank, District Cooperative Bank, Regional Rural Bank इनके माध्यम से राज्यों को दिया जाएगा और इसका वित्रन वहाँ पर किया जाएगा ताकि छोटे और सिमान्त किसानों को इसका लाप मिल सके जहां एक और कही योजनाय, PM किसान, जहां 6,000 क्रोडों किसानों के खाते में जाता है या Soil Health Card हो, बाकी योजनाय मोधिज ने चलाई वहीं पर अब एक 2,00,000 क्रोड पे की सुविधा, Concessional Credit को बढ़ावा देते हुए ये धाई क्रोड जो किसान है, उनको इसका लाप मिलेगा, ये किसान क्रेडिट कार्ड के माद्यम से मिलेगा, एक विशेश अभ्यान इसके लिए चलाया जाएगा और इसके माद्यम से रियायती दर पर रिण इनके लिए उपलब्द होगा, और लगभग जैसा मैंने का कि धाई क्रोड किसानों को 2,00,000 क्रोड पे की सुविधा मिलेगी, और इसमें किसानों के साथ-साथ मच्वारों को, पशु पालकों को, इनको भी इसका इसमें लाप म मिलेगा, और इससे उनके आय के साथन भी बड़ेंगे. यो उव क्या इनके लुप फ्याव इसमें लुप लिवारों के साहरे इसमेंगेमानों को, यि प्यू प्यू जाना मिलेगी कर्वान लव फ़यू हम आपको झावकान रव युद। ऑवर्वाद को आपको जव तक मिलेग का सब्सेंदी श्यू प्लीकांट मॉपक्वार, ऩ No, yes, there are people suffering. Yes, we notice a lot of people undergoing severe, you know, constraints. They are walking back to their homes. Prime Minister had requested, please stay wherever you are. But nevertheless, emotions being what they are, and their concerns being what they are, we understand migrants moving. We will have to extend all benefits, and that's what we are trying to do. And therefore, in this entire COVID-related response, I thank the media for constantly keeping every concern heard both ways, from the citizen to the government, and from the government, the stimulus and other things that we want to do to the people back. So thank you very much.